दोस्तों, रुहेलखंड यूनिवर्सिटी बरेली की तरफ से पीजी कोर्सों के रिजल्ट को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। रुहेलखंड यूनिवर्सिटी बरेली की तरफ से आज की लेटेस्ट न्यूज़ में पीजी कोर्सों के पहले सेमेस्टर के रिजल्ट के बारे में बताया गया है। तो जितने भी छात्र पीजी कोर्सों के रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, चाहे एनुअल के हों चाहे सेमेस्टर के हों, सभी देख लें कि आपका रिजल्ट कब जारी हो सकता है। M M S C M com के फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का रिजल्ट कब आएगा और पहले सेमेस्टर का रिजल्ट कब आएगा, चलिए आपको इस वीडियो के माध्यम से बताते हैं। तो स्क्रीन पर आप लोग देखें, रिजल्ट को लेकर आज की लेटेस्ट न्यूज़ सामने आ रही है। परास्नातक प्रथम सेमेस्टर का परिणाम जल्द। तो यहाँ पर पहले सेमेस्टर की बात की जा रही है M M S C M com के, लेकिन हम इस वीडियो में सेमेस्टर और एनुअल फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर सभी के रिजल्ट की बात करेंगे। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि M A M S C M com के पहले सेमेस्टर का जो रिज़ल्ट है वो जल्दी ही जारी हो जाएगा और इसके बाद में सेकंड सेमेस्टर के फॉर्म जल्दी ही भरवाए जाएंगे। तो यहाँ पर M A M S C M com पहले सेमेस्टर के छात्र देख लें, आपका जो रिजल्ट है वो उम्मीद के हिसाब से दो से तीन दिन के अंदर जारी किया जा सकता है। और बात रही फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स की, M A M S C M com first year और सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स की, तो इनके जस्ट बाद में आपका रिजल्ट भी जारी किया जा सकता है। सेमेस्टर रिजल्ट के जारी होने के बाद में हो सकता है कि एक या दो दिन के अंदर ही ईयरली वालों का रिजल्ट भी जारी हो जाए, क्योंकि आपकी जो इम्प्रूवमेंट के फॉर्म है वो भी भरवाए जा रहे हैं, इसलिए आपका रिजल्ट भी बहुत ही जल्द जारी हो जाएगा। कुल मिलाकर M A M S C M com के फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का जो रिजल्ट है वो आपका तीन से चार दिन के अंदर जारी किया जा सकता है। ठीक है, आज आपका चौदह सितंबर है, तीन चार दिन के अंदर अंदर आपकी रिजल्ट जारी होने के काफ़ी चांसेस हैं। पहले सेमेस्टर वालों का रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद में ईयरली वालों का रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर न्यूज़ में सेमेस्टर वालों की बात की गई है, तो पहले सेमेस्टर वालों का रिजल्ट जारी हो जाएगा और इसके बाद में एनुअल वालों का भी आ जाएगा। अभी कम से कम एनुअल वाले स्टूडेंट्स के रिजल्ट में तीन से चार दिन का वक्त लग सकता है। ठीक है, फिलहाल उम्मीद के मुताबिक आपका रिजल्ट बीस सितंबर से पहले जारी हो जाएगा। ठीक है, बीस सितंबर से पहले किसी भी डेट में एनुअल और सेमेस्टर वालों का रिजल्ट जारी हो जाएगा। जैसे ही रिजल्ट आता है इस चैनल के माध्यम से आपको जानकारी मिलेगी। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आपका रिजल्ट जिस भी टाइम जिस भी डेट में आएगा तुरंत इस चैनल के माध्यम से आपको अपडेट कर दी जाएगी। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अब आप लोग कोई भी कमेंट करके ये ना पूछें कि रिजल्ट कब आएगा। ठीक है, बार बार आप लोग क्वेश्चन करते हो इसलिए वीडियो बनाना पड़ता है। तो आप लोगों ने डेट देख ली है, इसी डेट तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। अब आप लोग रिजल्ट की डेट के बारे में ना पूछें। फिलहाल आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें, जिससे आपको जैसे ही आपका रिजल्ट आए उस वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको तुरंत प्राप्त हो जाए।